नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के अंतर्गत 6 फरवरी 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को पढ़ेंगे। अगर आप करंट अफेयर्स के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को। आपके सामने पहला प्रश्न है, छत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड शिल्प मेला अभी हाल ही में कहाँ शुरू हुआ? दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा फरीदाबाद। जी हाँ, फरीदाबाद में इसकी शुरुआत हुई है। फरीदाबाद कहाँ है? तो हरियाणा में है। याद रखिएगा, छत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड शिल्प मेला फरीदाबाद। आइए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? दोस्तों प्रत्येक साल चार ग्रैंड स्लैम का आयोजन होता है। सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है और सबसे अंत में अमेरिकी ओपन। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है और इसमें पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है। नोवाक जोकोविच किस देश से संबंधित है? तो सर्बिया। याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है, टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक किस राज्य में आयोजित हुई? दोस्तों टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक का आयोजन गुजरात में हुआ है। याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न है, कौन सा शहर वैश्विक ऊर्जा बैठक की मेजबानी करेगा? दोस्तों वैश्विक ऊर्जा बैठक की मेजबानी बेंगलोर करेगा। याद रखिएगा, वैश्विक ऊर्जा बैठक की मेजबानी कौन करेगा? बेंगलुरु। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर जगदीशपुर रखा? दोस्तों इस्लाम नगर एक गांव था जिसका नाम बदलकर जगदीशपुर कर दिया गया है और यह नाम मध्य प्रदेश सरकार ने रखा है। याद रखिएगा, मध्य प्रदेश। आइए आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है, हाल ही में जी ट्वेंटी रोजगार समूह की बैठक किस राज्य में आयोजित हुई? दोस्तों जी ट्वेंटी रोजगार समूह की बैठक अभी हाल ही में जोधपुर में आयोजित हुई है। याद रखिएगा, जोधपुर कहाँ है? राजस्थान में है और यहाँ जी ट्वेंटी रोजगार समूह की बैठक आयोजित हुई है। आइए आगे बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, हाल ही में यायात्सो को किस राज्य का पहला जैव विविधता स्थल घोषित किया गया है? यायात्सो नाम से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं, लद्दाख। लद्दाख में स्थित यायात्सो को लद्दाख का पहला जैव विविधता स्थल घोषित किया गया है। आइए आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न है, द पल्स कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? दोस्तों द पल्स कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन मुंबई में किया जाएगा। याद रखिएगा, द पल्स कॉन्क्लेव. इसमें क्या है कि दलहन अनाज के उत्पादन से संबंधित यह आयोजन है और यह मुंबई में होगा। आइए आगे बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नौवां प्रश्न है, किसने विजिट इंडिया ईयर 2023 की शुरुआत की है? दोस्तों विजिट इंडिया ईयर 2023 की शुरुआत पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने किया है। याद रखिएगा, विजिट इंडिया ईयर 2023। आइए आगे बढ़ते हैं दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। दसवां और अंतिम प्रश्न है, फेम योजना के तहत इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा?
दोस्तों, इसमें महाराष्ट्र शीर्ष पे रहा है, याद रखिएगा। फेम योजना के तहत इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद में सब्सिडी दी जाती है और इस योजना के तहत इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री में महाराष्ट्र पहले स्थान पर रहा है। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का हमारा 10 करंट अफेयर्स का ये वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। धन्यवाद।